नमस्कार अन्नदाता किसान मित्रों, मैं राजू राम राठौड़ आज पहुंचा हूं मैं मेरा राजस्थान का एकमात्र पाली जिले का जैतारण तहसील का बेड़ कला और लोटोती गांव जो पूर्ण रूप रसायन मुक्त हो गया है। साथियों, जो इस वीडियो के माध्यम से आप देख रहे हैं और इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि राजस्थान का हर एक किसान अब NCOF TECHNOLOGY को साथ में लेकर घर पे बहुत सारे रासायनिक उत्पादों को छोड़कर जैविक उत्पाद घरेलू माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाकर इस्तेमाल कर रहा है। साथियों, जो आप टैंक देख रहे हैं, सीमेंट का बड़ा सा टैंक है, यह वेस्ट डीकम्पोजर का कुआं मानिए, झील मानिए, यह है साथियों दो लाख पचास हज़ार लीटर का वेस्ट डीकम्पोजर सीमेंट से बना टैंक। इसके अंदर प्लास्टिक पेंट किया हुआ है ताकि ये ख़राब ना हो। साथियों, ये दो लाख पचास हज़ार लीटर का वेस्ट डीकम्पोजर का राजस्थान का सबसे बड़ा पाली जिले का लोटोती गांव का एकमात्र कुआं। यहाँ इस टैंक के सहारे ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह माइक्रोन्यूट्रेंट हर फसल के लिए जीओसी लहसुन, प्याज, अदरक और इसके अंदर हल्दी, बहुत सारे वो तत्व मिलाए हैं जो फसल के अंदर माइक्रोन्यूट्रेंट की पूर्ति करता है। साथियों, ये मिट्टी के अंदर गड्ढा करके कम खर्चे का, कम लागत का पच्चीस हज़ार लीटर का डिक्की बनाया है। इसके इधर इसके अंदर प्राकृतिक वनस्पति आक, धतूरा, नीम, करंज, इनकी मात्र पत्तियों को मिक्सी से नहीं, ग्राइंडिंग से नहीं, बड़े अनाज निकालने वाले कटर से पीस कर उसकी पिसाई करके यहाँ पत्तियों का अर्क पांच पत्ती काढ़ा बनाया है। इसकी क्षमता पच्चीस हज़ार लीटर। इसके इधर यहाँ सभी तरह की दालें, सभी तरह का अन्न पीस कर इसमें मिलाया गया है। ये पच्चीस पच्चीस हज़ार लीटर की तीन यूनिट राजस्थान का एकमात्र रसायन मुक्त गांव, राजस्थान का एकमात्र NCOF TECHNOLOGY को साथ में लेकर घरेलू उत्पाद बनाकर फसल को सुरक्षा देने का जो काम कर रहे हैं। दो लाख पचास हज़ार लीटर का कुआं, सामने बहुत सारे बैरल रखे हुए हैं। जीओसी घोल का पच्चीस हज़ार लीटर लीटर माइक्रोन्यूट्रेंट डिक्की, पांच पत्ती काढ़ा पच्चीस हज़ार लीटर डिक्की। यहाँ अन्य द्रव्य सभी तरह के अनाजों को पीस कर उसकी लुगदी बनाकर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ बनाया। अब इसके अंदर कितनी कितनी मात्रा डाली गई, हमारे साथ यहाँ के जमींदार खड़े हैं, उनसे जानेंगे इसके अंदर आपने क्या क्या मिलाया। तो चलते हैं उनके पास।
साथियों, अब मैं आपका परिचय करवाता हूँ पूरे देशवासियों का, जो राजस्थान के पाली ज़िले के जैतारण तहसील के लोटोती गाँव के सबसे बड़े NCOF TECHNOLOGY को घर पे उपयोग करने वाले किसान पृथ्वी सिंह जी उद्धव साहब से। उद्धव साहब नमस्कार। आपने अपनी ज़मीन के अंदर पहले जो रसायन इस्तेमाल किया करते थे वो रसायन आपकी ज़मीन को ख़राब किया करता था और जो रसायन इस्तेमाल करने के बाद आपको जो खर्चा होता था और आज आप NCOF TECHNOLOGY के साथ आए हैं, उसके और इसके खर्चे में थोड़ा अंतर बताइए। पहले आप जो रसायन इस्तेमाल करते थे उसका कितना खर्चा आता था?
मेरी पूरी जो खेती है नहीं उसमें करीब पाँच छः लाख का छः सात लाख का लेता था काम ये जो ये पेस्टिसाइड।
आप
और अब ये डेढ़ लाख में सब पूरा जो ये है ये क्या नाम डिकम्पोजर और ये जो पाँच पत्ती काढ़ा जो माइक्रोन्यूट्रन और जो जियो जीसी गोल्ड ये अनाज वगैरह सबका खर्चा मिला के डेढ़ लाख से ज़्यादा ऊपर नहीं है।
आप पहले रासायनिक खेती किया करते थे, इससे पहले आप हमें बता दीजिए, देशवासी आपसे जानना चाहते हैं आपके पास ज़मीन कितनी है?
मेरे मेरे तो मेरे खुद की ज़मीन तो सौ बीघा है, लेकिन मैं दूसरों की खेती भी करता हूँ दूर मेरे मेरे छोटे भाई वगैरह सबकी सबकी मिला करके पाँच सौ बीघा में है।
अच्छा, आपके पास आपकी खुद की पुश्तैनी ज़मीन आपके नाम की सौ बीघे है और आपके छोटे भाई बड़े भाई की ज़मीन आप खुद देखते हैं और आप यहाँ रहते हुए वेस्ट डीकम्पोजर से आप सारे उत्पाद घर पे, जैसे पीछे किसान साथियों आप देख रहे हैं और मैंने आपको पहले भी बता दिया है, यहाँ पच्चीस पच्चीस हज़ार लीटर की तीन यूनिट बनी है, एकदम खुले में बनी है और आप इतनी मेहनत करते हैं।
सौ सौ बीघा हाँ मैं देखता हूँ। हाँ।
पृथ्वी सिंह जी आप बताइए, जो आप बता रहे हैं रसायन इस्तेमाल आप पाँच लाख से लेकर सात लाख का इस्तेमाल किया करते थे और अब वेस्ट डीकम्पोजर आया आपके हाथ तो आपका खर्चा डेढ़ लाख आ रहा है।
हाँ वो जैसे मतलब जो पेस्टिसाइड जो काम लेते हैं, बाकी माइक्रोन्यूट्रेंट वगैरह तो मिले हुए तो और भी ज़्यादा खर्चा होता था। क्या? करीब दस लाख के देते थे माइक्रोन्यूट्रेंट अगर काम में ले तो।
आप रासायनिक खेती करते थे तो जब और भी माइक्रोन्यूट्रिएंट की आवश्यकता आपको होती थी, आपने बिना माइक्रोन्यूट्रिएंट जोड़े आपका रासायनिक खर्चा मात्र बताया है पाँच लाख से सात लाख।
हाँ।
अगर आप वो भी रासायनिक माइक्रोन्यूट्रिएंट इस्तेमाल करते तो आप बता रहे हैं नौ दस बारह लाख खर्चा आता था।
दस बारह लाख। हाँ।
अब आप घरेलू ये वेस्ट डीकम्पोजर के साथ जो जो चीज़ें बना रहे हैं, तो आपने पच्चीस हज़ार लीटर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ क्या क्या उत्पाद बनाए हैं? तीन तरह के यहाँ डिक्कियाँ बनी है, एक में आपने पांच पत्ती काढ़ा बनाया है, एक में आपने जीओसी बनाया है, एक में आपने अन्न द्रव्य बताया बनाया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो जीओसी लहसुन प्याज मिर्च आपने कितना कितना लिया बताइए?
ये ये ल, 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 सब तीन तीन कुंटल है। लहसुन प्याज अदरक और ये डेढ़ सौ किलो ये क्या नाम हल्दी और पिसी हुई
डेढ़ सौ किलो हल्दी पीसी हुई,
पिसी हुई और ये, अब मिर्ची आ गई और लहसुन प्याज है वो
मिर्ची है। आपने तीन तीन क्विंटल लहसुन प्याज ये लिया और आपने पच्चीस हज़ार लीटर का टैंक बनाकर माइक्रो न्यूट्रिएंट बनाया है और पाँच पत्ती के लिए
हाँ। उसमें साथ में V D C W C W D C gold gold भी डाला
वेस्ट डीकम्पोजर के साथ ने साथ आपने इनको बनाया है।
बनाया। उसके बाद में पाँच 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 पत्ती काटा है उसमें जो आठ आठ कुंटल नीम की पत्ती आठ कुंटल धतूरे की पत्ती आठ कुंटल वो अंग्रेज़ी आग की पत्ती पत्ती और जालकी की पत्ती आठ आठ कुंटल पत्ती सिर्फ़ सिर्फ़।
पृथ्वी सिंह जी, पृथ्वी ओहो।
और ये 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 सब पीस कर इसमें जो वो तंबाकू दो कुंटल और
साथियों, पृथ्वी सिंह जी ने बहुत अच्छा अनुभव बताया जो आप घर के अंदर, खेत के अंदर घरेलू खाने वाली, काम आने वाली उन चीज़ों को, उन वस्तुओं का समावेश करके आपने प्राकृतिक वनस्पतियों की पत्तियों को इकट्ठा करके उनके डंठलों को नहीं, मजदूर लगवाकर उनकी पत्तियों का अर्क निकलवाकर आपने 25-25 हज़ार लीटर की तीन यूनिट तैयार करी है। आपके पास दो लाख पचास हज़ार लीटर वेस्ट डीकम्पोजर भी तैयार है। पृथ्वी सिंह जी, आप मुझे बताइए, अगर आप रसायन इस्तेमाल करते तो क्या ऐसी खेती संभव हो पाती है जैसी आज आप देख रहे हैं और आप कर रहे हैं?
नहीं नहीं होती। मैंने जो लास्ट ईयर में साढ़े तीन सौ बीघा जीरा लिया और पाँच छः छः साल से लगातार कर रहा हूँ और अभी ये सातवीं साल है जो जीरा करूँगा और अभी अभी कपास है, उसके जगह मैं जीरा जीरा बोऊँगा। और पहले तो जीरा चला जाता था, अब भी बिल्कुल जीरा बिल्कुल एक एक मोटो भी नहीं था बस। ये एक एक पौधा भी गया नहीं।
पृथ्वी सिंह जी, पृथ्वी सिंह जी, किसान आपसे जाना चाहते हैं, आपने एक शब्द कहा, रसायन इस्तेमाल करने के बाद आपके खेत में जीरा की एक ही खेत में लगातार दो वर्ष ही पैदा होती थी, और आप बता रहे हैं वेस्ट डीकम्पोजर जब से आपके हाथ आया है और आप तीन साल से वेस्ट डीकम्पोजर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप लगातार एक ही खेत में कम खर्चे में अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट घर पे बनाकर जीरे की खेती एक ही खेत में लगातार कई सालों साल कर रहे हैं।
हाँ। छः साल हो गए।
छह साल हो गए, अब आप सातवीं बार जीरा करेंगे।
हाँ और ये सातवीं साल सातवीं साल बनेगी
बहुत वेस्ट डीकम्पोजर का ये कमाल मानते हैं आप?
हाँ कमाल है कमाल है।
वेस्ट डीकम्पोजर का कमाल है।
और मेरे पहले केंचुए नहीं थे, अभी केंचुए आने होने शुरू हो गए। तो केंचुए बहुत बहुत में शुरू हो गई केंचुए पहले नहीं थे केंचुए।
केंचुए पहले नहीं थे और अब केंचुए आने शुरू हो गए।
हो गए।
साथियों, पृथ्वी सिंह जी उदाउत तजुर्बेदार खेती को मन लगाकर करते हैं, अपने बच्चों से भी करवाते हैं, खुद की खेती खुद देखते हैं, छोटे बड़े भाई की खेती भी खुद देखते हैं। आप यहाँ रहते हैं, समय पर उनको मार्गदर्शन करते हैं, समय पे क्या चीज़ कब बनानी है, कब फसल में देनी है, कब इसको कहाँ बना के रखना है, ये सारा मामला आप तय करते हैं। पृथ्वी सिंह जी, वेस्ट डीकम्पोजर बंद हो गया है, बनना बंद हो गया है, वेस्ट डीकम्पोजर बनाने वालों का ट्रांसफ़र हो गया है, आप वेस्ट डीकम्पोजर अब मिलेगा ही नहीं तो अब क्या करेंगे?
हाँ। तो हम तो रिक्वेस्ट करते हैं कि इसको वापस चालू चालू किया जाए।
आप रिक्वेस्ट करते हैं माननीय नरेंद्र मोदी जी से
हाँ कि भी ये वापस चालू किया जाए, जो इससे हमारे काश्तकारों को फ़ायदा, नुकसान क्या है इसमें?
वापस चालू किया जाए।
मुझे नुकसान तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है, फ़ायदा ही फ़ायदा हो रहा है। और, और कम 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 खर्चा है, खर्चा कम है।
किसान साथियों,
आप ज़ीरो ज़ीरो बजट लाना लाना चाहते हो जो ये जब तक ये आप ये रासायनिक खेती करोगे ज़ीरो बजट नहीं आएगा।
साथियों देखिए, हर किसान मोदी जी के बात 15 अगस्त को सुना। पृथ्वी सिंह जी ने भी मोदी जी की बात को 15 अगस्त वाले भाषण की सुनी। मोदी जी ने ये कहा, मेरे किसान भाइयों खेत में रसायन इस्तेमाल न करें, केमिकल फर्टिलाइजर बंद कर दें या फिर ख़त्म ही कर दें। तो इस वीडियो के माध्यम से पृथ्वी सिंह जी देशवासियों और माननीय नरेंद्र मोदी जी को ये संदेश दे रहे हैं कि वेस्ट डीकम्पोजर को वापस सुचारू रूप से बनाया जाए, वेस्ट डीकम्पोजर बनाने वालों को किसान हित में वापस लगाया जाए। पृथ्वी सिंह जी, आपसे जान के बहुत अच्छा लगा, आप अनुभवी हैं, आपने बहुत सारी फसलें ली है और अब आप बताइए, वेस्ट डीकम्पोजर अगर है तो 2000 पहले 2022 से पहले किसानों की आमदनी दुगुनी हो सकती है या नहीं?
हो सकती है।
हो सकती है।
और इसकी कोई रासायनिक की ज़रूरत ज़रूरत ही नहीं है। मैं तो तीन साल से यूज़ कर रहा हूँ, जो रासायनिक की ज़रूरत ही नहीं है बिल्कुल। और जो अंधाधुंध प्रयोग कर रहे हैं और मतलब धरती माता को क्या है, उसको मतलब उसकी जो उर्वरा शक्ति है उसको नष्ट कर रहे हैं रासायनिक यूज़ कर करके।
अब साथियों, इनके द्वारा बनाए गए माइक्रोन्यूट्रेंट, इनकी खुद की ज़मीन, इनके द्वारा राजस्थान की, भारत की सबसे बड़ी यूनिट आपने वेस्ट डीकम्पोजर के निर्माण कर रखी है। आप पिछले कई सालों से मेरे साथ जुड़े हुए हैं, अच्छा प्रयोग आप हर फसल में करते हैं। अब इनके द्वारा बनाए गए माइक्रोन्यूट्रेंट पाँच पत्ती काढ़ा वेस्ट डीकम्पोजर के घोल का जो परिणाम फसल पे आ रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलते हैं इनके कपास के फसल की ओर। साथियों, अब मैं आपको ले आया हूँ पृथ्वी सिंह जी के फार्म पर वेस्ट डीकम्पोजर के द्वारा लगाई गई कपास, उसके बारे में बताना चाह रहा हूँ। वेस्ट डीकम्पोजर से जो इनको परिणाम आए, जो ये खेती करते हैं, मैं आपको फसल का थोड़ा बता देता हूँ। वेस्ट डीकम्पोजर आने के बाद देखिए पत्तियों में कोमलता है, पत्तियों के ऊपर कई तरह का कोई भी मच्छर आपको नहीं दिख रहा है। आप समय समय पर इसका इस्तेमाल करते हैं, पत्तियों में हरापन है, पत्तियों में कोमलता है, बहुत अच्छा परिणाम आपको आ रहा है। पृथ्वी सिंह जी सामने खड़े हैं, इनसे जानेंगे आपने वेस्ट डीकम्पोजर का प्रयोग इस फसल में कितनी बार कर दिया। पृथ्वी सिंह जी उद्धव साहब, आप हमें बताइए, जो आपने ये कपास की फसल यहाँ ले रखी है, साथियों देखिए बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी अवस्था में फसल है। ये जो आगे खेत पड़ा देख रहे हैं, इसके अंदर पिछले पाँच छः साल से जीरा कर रहे हैं और अब की बार भी जीरे के लिए आपने इसको सुरक्षित रखा है। यहाँ ये कपास की फसल है, कपास की जगह भी यहाँ जीरा करेंगे।
कपास की जगह ज़ीरो हो गया।
तो आपने इसके अंदर वेस्ट डीकम्पोजर कितने दफ़े दे दिया पृथ्वी सिंह जी, थोड़ा बताइए।
मैंने तीन तीन दफे दे दिया।
इस कपास की फसल के अंदर साथियों पृथ्वी सिंह जी उद्धव साहब ने वेस्ट डी
और तीन दफे जी, जीरे में दिया।
इससे पहले
इससे पहले तीन दफे तीन दफे जीरे में दिया और हर साल जीरे में देता हूँ।
तीन साल से आपके पास वेस्ट डीकम्पोजर है और वेस्ट डीकम्पोजर हर फसल में देते अच्छा उत्पादन मिल रहा है।
हर फ़सल में देता हूँ। केचुए
केंचुए भी आ गए हैं, पृथ्वी सिंह जी बता रहे हैं केंचुए भी आ गए हैं।
केचुए आगे और
आप देशवासियों को कहिए ऑर्गेनिक खेती क्यों करनी चाहिए?
केमिकल से जो ज़मीन ज़मीन की उर्वरा शक्ति कम हो जाएगी और जो हज़ारों तरह की बीमारियाँ होगी ये इससे और कम कॉस्ट में कम खर्चे में जो जो देसी दवाएँ मिल रही है तो जो, जो काम देसी दवाई से हो जाता है उसको पेस्टिसाइड क्यों काम में ले?
वेस्ट डीकम्पोजर की यूनिट वापस बनाने और इनके निर्माणकर्ताओं को वापस NCOF सेंटर बुलाने में आप क्या कहेंगे?
मैं तो कहता हूँ जो जो उन्होंने जो एक मतलब रेवोल्यूशन लेके आए हैं जो जो वेस्ट द्वारा तो उसको वापस उनको जो जो जो, जो शुरू करना चाहिए और आ, बाकी जो सब जो मतलब ये जो ये फ़सल देख रहे हैं आप इसमें सब यूज़ किया है तो फ़ायदा इसमें है। और कपास की फ़सल में सिर्फ़ मच्छर होता है और मच्छर का भी लार्वा ख़त्म करना है। ऐसे नहीं है मच्छर तो वैसे ही ख़त्म, जो जिसके पंख आ जाते हैं वो तो ख़त्म होने होने वाला है, उसको क्या क्या ख़त्म, इसमें लार्वा है जो इसमें ज़्यादा पेस्टिसाइड की ज़रूरत नहीं है।
साथियों, वेस्ट डीकम्पोजर का इस्तेमाल करने के बाद पृथ्वी सिंह जी बताने में बहुत उत्सुकता रखते हैं। आप देख रहे हैं इनके कपास की फसल, इसके अंदर मात्र वेस्ट डीकम्पोजर, पाँच पत्ती काड़ा, जीओसी गोल, माइक्रोन्यूट्रन द्रव्य इस्तेमाल किया गया है। आपने यहाँ पॉली हाउस भी लगा रखा है। अब चलते हैं इनके यूनिट की ओर वापस।
साथियों, अब मैं वापस आपको लिए आया हूँ इनके कपास की फसल से इनके द्वारा बनाई गई पच्चीस पच्चीस हज़ार लीटर की मिट्टी के अंदर एक अच्छी टेक्निक, कम खर्चे की विधि लगाकर आपने जो पच्चीस पच्चीस हज़ार लीटर के तीन गड्ढे बनाकर माइक्रो न्यूट्रिएंट बनाया है, ये राजस्थान की एकमात्र ऐसी यूनिट है जो पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक है। पूर्ण रूप से ये वेस्ट डीकम्पोजर पृथ्वी सिंह जी उदावत के पास आने के बाद आपने अपने खेत में, अपने छोटे बड़े भाई के खेत में रसायन देना बंद कर दिया। मात्र वेस्ट डीकम्पोजर और NCOF TECHNOLOGY का सहारा लेकर आप इतने सारे उत्पाद घर पे बना रहे हैं। साथियों, देखते रहिए ऐसे बदलते किसानों के विचारों को, बदलते किसानों के जज्बातों को, बदलते राजस्थान की हर एक दशा। इधर ये पच्चीस हज़ार लीटर के डिक्की के आगे दो लाख पचास हज़ार लीटर का सबसे बड़ा राजस्थान का सीमेंट से बना हुआ प्लास्टिक पेंट किया हुआ, ताकि ये ख़राब ना हो सके। इसके साथ यहाँ काफ़ी कुछ बैरल रखे हुए हैं। इन बैरलों में कुछ ऐसे एंजाइम भी तैयार करते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ कुछ बैरल रखे हुए हैं, इसके अंदर एंजाइम बना गया है। अब अगला वीडियो इनके फार्म पर ये साढ़े तीन सौ बीघे में अगले जीरे की खेती करेंगे तो पानी कैसे देंगे, वो पानी भंडारण का आपने एक बहुत बड़ा सोर्स बना रखा है। साथियों, अगला वीडियो उसका बनाते हैं, चलते हैं उनके पास।